अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं बशीर और आप सबका वेलकम करता हूं अपने YouTube channel voice of Animalia में। तो शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। वीडियो का टॉपिक है कि जो बर्ड्स हैं जो हमने घरों में रखे हुए हैं उनको हम गर्मी से कैसे बचाएं। जैसा कि आपको पता है कि आजकल जो टेम्परेचर है वो 45 46 के राउंड अबाउट तक समर सीज़न चल रहा है और जो बर्ड्स हैं उनके लिए सर्वाइव करना काफ़ी मुश्किल है। तो ऐसे में हम उनको कैसे बचा सकते हैं? बर्ड्स के लिए जो आइडियल टेम्परेचर है वो 25 डिग्री से लेके 35 डिग्री तक होता है। अगर टेम्परेचर इस रेंज से फॉल करता है या अप जाता है तो ये बर्ड्स के लिए मुश्किलात पैदा होनी शुरू हो जाती हैं। तो ऐसे में हम अपने बर्ड्स को कैसे बचा सकते हैं? ज़्यादा जो बर्ड्स हैं जो वाइल्ड हैं, जो जंगलों में दरख्तों में घूमने वाले हैं, उनके लिए ये सीज़न इतनी मुश्किलात क्रिएट नहीं करता, क्योंकि एक तो उनकी ग्रोथ नेचुरल इन्वायरमेंट में हुई होती है और दूसरा ये कि उनकी जो फ़ीड होती है वो उनके पेरेंट्स के ज़िम्मे होती है, जिसकी वजह से उनकी फ़ीड में कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट शामिल होते हैं जो उन्हें इन इस मौसम से लड़ने में मदद करते हैं। लेकिन जो बर्ड्स हैं हम घरों में रखते हैं, घरों में पालते हैं, छोटे बर्ड्स हो गए, लव बर्ड, ऑस्ट्रेलियन और जावा, फिंचीज़ वगैरह, ये जो है ना गर्मी और ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी बर्दाश्त नहीं कर सकते। क्यों? तो इनके लिए मुश्किलात होती हैं, लेकिन थोड़ी सी एहतियात जो है वो इन्हें बचा सकती है। जो बड़े बर्ड्स हैं जैसा कि रिंग नेक है, फिर रा है, ग्रे पैरट्स वगैरह हैं, उनके लिए ये मुश्किलात नहीं इतनी ज़्यादा होती, लेकिन ये मौसम जो है उन्हें भी इफ़ेक्ट करता है। तो क्वेश्चन ये है कि हम इनको कैसे बचा सकते हैं? थोड़ी सी एहतियात के साथ ना हम इन्हें बचा सकते हैं और बस ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। तो सबसे पहले कि जो अपने हमारे बर्ड्स हैं ना, उनको हमने रखना है ठंडी और सायादार जगह पे, ऐसी जगह जहाँ पे ज़्यादा हवा का निज़ाम अच्छा हो। ये नहीं कि हमने उनको रूम में बंद करके रख देना है गर्मी से, जहाँ पे हबस हो वहाँ पे ऐसी जगह पे बिल्कुल नहीं रखना। तो जहाँ पे वेंटिलेशन का सिस्टम अच्छा हो, लाइट वगैरह अच्छी आती हो और दूसरा ये कि ठंडी सायादार जगह हो। जो अगर कई बार ऐसा होता है कि टेम्परेचर जैसा कि आजकल चल रहा है, रूम में भी जो बर्ड्स हैं ना वो सेफ़ नहीं है गर्मी की वजह से, काफ़ी ज़्यादा गर्मी उन्हें रूम में भी वो फ़ील करते हैं। तो ऐसे में क्या किया जाए? फ़ैन वगैरह का सिस्टम होता है, फ़ैन वगैरह ऑन कर देना चाहिए। फ़ैन के अलावा जो एयर कूलर्स वगैरह हैं, रूम कूलर्स वगैरह हैं, उनमें उनके सामने रखना चाहिए बर्ड्स को। ये है कि बिल्कुल सामने ना रखा रखने रखें, क्योंकि उन बिल्कुल सामने रखने से जो उनका बॉडी टेम्परेचर है ना वो ज़्यादा लो हो जाता है, तो ये भी उनके लिए ना हार्मफुल है। उसके अलावा रूम कूलर वगैरह के आगे रखते हैं। अगर अब हमें किस तरह पता चले कि हमारे हमारा जो बर्ड है उसको गर्मी फ़ील हो रही है, वो उसको मतलब जो मौसम है, टेम्परेचर है वो इफ़ेक्ट कर रहा है। तो इसकी सबसे पहली निशानी ये होती है कि जो आपका बर्ड है ना वो तेज़ सांस लेता है, वो अपनी जो ज़ुबान है उसको ऊपर नीचे हरकत देता है। ऐसा वो क्यों करता है?
ऐसा वो इसलिए करता है कि वो अपने जिस्म का जो टेम्परेचर है ना, उसको लो करने की कोशिश करता है, ताकि वो जितना ख़ुद से हो सके उतना अपने आप को बचा सके। लेकिन जो आजकल मौसम है, मैंने देखा है बर्ड्स को, वो इस हालत में भी इस तरह करके भी अपने आप को सेफ़ नहीं रख पा रहे। फिर उसकी अगर उनको गर्मी और ज़्यादा लगती है तो इसकी दूसरी निशानी क्या होती है, वो अपने जो पंख है ना, जो अपने पर हैं, उनको ढीला छोड़ देते हैं, खुला छोड़ देते हैं, ताकि उनके जो जिस्म की एक्स्ट्रा हीट है ना, वो निकलनी शुरू हो जाए। ये पीक लेवल होता है उन्हें जो गर्मी फ़ील हो रही होती है। तो ऐसे में क्या किया जाए? ऐसे में ये होता है कि अगर ठंडी हवा वगैरह जो है वो असर ना कर रही हो तो आपने ना शावर लेके आपने बर्ड पे थोड़ा थोड़ा शॉवर कर देना। ये है कि हमने उनको पूरी तरह नहलाना नहीं है, सिर्फ हमने हल्का सा शॉवर देना है ताकि जो उनके बॉडी टेम्परेचर है, जो वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, उनकी वजह से ना जो उसके बॉडी टेम्परेचर है वो लो हो जाए। तो ये चंद एक एहतियाती तदाबीर हैं जिनसे हम ना बर्ड का टेम्परेचर जो है वो लो रख सकते हैं, उसको इस मौसम में बचा सकते हैं। परेशानी की बात नहीं होती, बस थोड़ी सी एहतियात है जो उन्हें बचा सकती है। इसके अलावा जो एक काम आपने और करना है वो ये है कि आपने जो बर्ड के ब्रीडिंग बॉक्सेस लगाए हुए हैं ना, जो बॉक्स वगैरह है लकड़ी का या कोई आपने मिट्टी का बर्तन लगाया हुआ है ब्रीड के लिए, वो आप फ़ौरन उतार दें, क्योंकि ये जो मौसम है ये उनकी ब्रीड के लिए बिल्कुल भी नहीं ठीक। और ये है कि इस मौसम, इस गर्मी की वजह से अगर वो ब्रीड की तरफ जाते हैं तो बर्ड के एक्सपायर होने के बहुत ज़्यादा हद तक चांसेस हैं, क्योंकि ये इनके लिए इन्वायरमेंट बिल्कुल नहीं ठीक। हाँ, कुछ लोग ऐसे हैं जो ब्रीड ले लेते हैं टेम्परेचर मेंटेन कर करके। अगर आप टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं पच्चीस से लेकर पैंतीस तक, तीस तक, तो आप इजीली ब्रीड ले सकते हैं, फिर कोई इशू नहीं है। लेकिन अगर आपने नॉर्मल कंडीशन में बर्ड को रखना है तो फिर आप उनके बॉक्सेस और वो बर्तन वगैरह उतार दें, ये इनके लिए अच्छा रहेगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद है कि ये आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव साबित होगी और आपके बर्ड्स को सर्वाइव करवाने में हेल्प करेगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।